परिचाए तुम इस सेल्फ में क्या ढूंड रहे हो? मेरी जीविज्यान की किताब यहां नहीं है आज मेरे जीविज्यान के टीचर ने बताया है कि कल जीविज्यान का लिखिट टेस्ट होगा तो तुम्हारे टेस्ट का विशय क्या है? कोशिका चक्र और कोशिका विभाजन किरपया मेरी सहयता करो भाई ठीक है मैं तुम्हें कोशिका चक्र और कोशिका विभाजन की विभिन प्रावस्थाओं के बारे में बताता हूं उत्देशे इस पार्ट के अंत में आप निम्र करने में सक्षम हो जाएंगे कोशिका चक्र की व्याख्या करना कोशिका चक्र की विभिन प्रवस्थाओं को समझना M प्रवस्था और इसकी विभिन अवस्थाओं के बारे में जानना सूत्री विभाजन के महत्व का वर्लन करना अर्थ सूत्री विभाजन और इसकी विभिन अवस्थाओं के बारे में जानना अर्थ सूत्री विभाजन के महत्व का वर्लन करना कोशिका चक्र क्या है? कोशिका जीवन की संदचनात्मक और कारियात्मक इकाई है सभी कोशिकाएं दो भागों में विभाजित होकर जनन करती हैं, जिसमें प्रतेक पैतरक कोशिका विभाजित होकर हर बार दो संतती कोशिकाओं को जन्म देती हैं. ये नव निर्मित संतती कोशिकाओं स्वयम वृध्धी और विभाजन कर सकती हैं, एक पैतरिक कोशिका और इसकी संतती वृध्धी और विभाजन के बाद एक नई कोशिकी ये जनसंख्या का निर्माण करती हैं, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा कोशिकाओं पूर्व श्कूत कोशिकाओं से उत्पन होती हैं। कोशिका विभाजन कहलाती हैं। वास्तों में ये एक बहुत महत्पून प्रक्रिया है और सभी जीविचीवों में पाई जाती हैं। एक कोशिका अपने जीनोम का दुई गुणन कोशिका के अन्ने संघटकों का संशलेशन करती है और अन्त में दू संतती कोशिकाओं में विभाजन करती है। कोशिका चक्र कहलाता है। आपको ये जान का राश्चरे होगा कि प्रती कृती गुण सूत्र यानी डिने कोशिका विभाजन के दौरान जटिल घटना करम के दौरा संतती केंद्रकों में वित्रित हो जाते हैं। अब आईए कोशिका चक्र की प्रवस्थाओं के बारे में जाने। कोशिका चक्र की प्रवस्थाओं कोशिका चक्र को दो मूल प्रवस्थाओं में विभाजित किया गया है। अंतरावस्था और M प्रवस्था या सूत्री विभाजन। M प्रवस्था उस प्रवस्था को व्यक्त करती हैं जब वास्तविक कोशिका विभाजन या सूत्री विभाजन होता है। और अंतरावस्था दो क्रमिक M प्रवस्थाओं के बीच की अवस्था को व्यक्त करती है। एम प्रावस्था का आरंब केंद्रक विभाजन से होता है, जो की संगत संतती गुण सूत्र के प्रतक्करण यानि केरियो काइनेसिस के सम्तुल्ले होता है, और इसका अंत प्राया कोशिका द्रव के विभाजन यानि साइटो काइनेसिस के साथ होता है. अंत्रा अवस्था को विश्राम प्रावस्था भी कहते हैं इस दोरान कोशिका करमबद्ध तरीके से कोशिका वृध्धी और डीने प्रतिकृति करण करके विभाजन के लिए तयार होती है पहले आईए अंत्रा अवस्था की विभिन अवस्थाओं के बारे में जाने अंत्रा अवस्था को आगे तीन प्रवस्थाओं में विभाजित किया गया है जी एक प्रवस्था या गैप एक एस प्रवस्था या संशुलेशन प्रवस्था जी दो प्रवस्था या गैप दो अब आईए प्रतेक के बारे में विस्तार से जाने कोशिका चक्र की प्रवस्थाएं शेश G1 प्रवस्था सूत्री विभाजन और DNA प्रतिक्रिती करण के आरंब के बीच अंतराल को प्रदशित करती है। G1 प्रवस्था के दौरान कोशिका उपापचही रूप से सक्रिये होती है और निरंतर वृध्धी करती है। लेकिन इसका DNA प्रतिक्रिती नहीं करता है। S प्रवस्था या संशलेशन प्रवस्था उस अवधी को दर्शाती है जिसमें DNA, संशलेशन या प्रतिक्रिती करण होता है। इस समय प्रतिकोशिका DNA की मात्रा दुगनी हो जाती है। लेकिन गुण सूत्र की संख्या में कोई वृध्धी नहीं होती है। G2 प्रवस्था के दौरान सूत्री विभाजन के लिए प्रोटीन का संशलेशन होता है, जबकि कोशिका वृध्धी होती रहती है। कुछ कोशिकाएं जो आगे विभाजित नहीं होती हैं, जी एक प्रवस्था से निकल कर निश्क्रिय आवस्था में पहुचाती हैं, जो कोशिका चक्र की शान्त आवस्था यानि जी ओ कहलाती हैं। इस प्रवस्था में कोशिकाएं उपापचाई रूप से सक्रिय रहती हैं, लेकिन ये विभाजित नहीं होती हैं, इनका विभाजन जीव की अविशक्ता के अनुसार होता है। M प्रवस्था और इसकी अवस्थाएं M प्रवस्था सूत्री विभाजन भी कहलाती हैं, जूंकि जनक और संतती कोशिकाओं में गुण सूत्रों की संख्या पराबर होती हैं, इसलिए ये सम विभाजन भी कहलाती हैं। सूत्री विभाजन को निम्नलिकित चार अवस्थाओं में विभाजित किया गया है। पून अवस्था, मध्य अवस्था, पश्च अवस्था और अंत्य अवस्था। आईए इनके बारे में विस्तार से जानें। पून अवस्था, सूत्री विभाजन की पहली अवस्था पूर्वावस्था है। ये अंत्रावस्था के S और G दू प्रावस्था के बात की अवस्था है। S और G दू प्रावस्था में नई DNA अणूं बनते हैं और आपस में गुंते होने के कारण स्पष्ट नहीं होते हैं। पूर्वावस्था के पून होने के दौरान जो महद पून खटनाए होती हैं, उनकी निम्नविशेष्टाई हैं। गुंसूत्री द्रव्वे संगनित होकर ठोस समसूत्री गुंसूत्र बन जाता है। गुंसूत्र दो अर्थ गुंसूत्रों का बना होता है, जो आपस में सेंट्रो मियर यानि गुंसूत्र बिंदु से जुड़े रहते हैं। समसूत्री तरकु, सुक्ष्मन नलेकाओं के जमावडे की प्रक्रिया आरंब हो जाती है। कोशिका द्रव के ये प्रोटीन युक्त घटक इस प्रक्रिया में सहयता करते हैं। M प्रावस्था और इसकी अवस्थाएं मध्यावस्था सूत्री विभाजन की दुईती अवस्था मध्यावस्था कहलाती है। इस हवस्था में मध्यावस्था गुण सूत्र दो संतती अर्थ गुण सूत्रों से बना होता है। जो आपस में गुण सूत्र बिंदु से जुड़े होते हैं। गुण सूत्र बिंदू की सतह परिस्थित छोटी बिंब के आकार की सनचना काइनेट कोर कहलाती है। ये सनचना तरकुतंतु के चुड़ने का स्थान है जो दूसरी ओर कोशिका के केंद्र परिस्थित गुण सूत्रों से जुड़े होते हैं। मध्यावस्था में गुण सूत्रों के पंक्ति बद्ध होने का तल मध्यावस्था पट्टिका कहलाता है। मध्यावस्था की मुक्य विशेश्टाएं हैं। तरकुतंतु गुण सूत्र के काइनट कोर से जुड़े रहते हैं। गुण सूत्र तरकु मध्यरेखा की ओर जाकर मध्यावस्था पट्टिका पर पंक्ति बद्ध होकर ध्रूवों से तरकुतंतु से जुड़ जाते हैं। अब आईए सूत्री विभाजन के अगले चरण अर्थात पश्चावस्था के बारे में जाने। ये सूत्री विभाजन का तीसरा या अगला चरण है। पश्चावस्था के प्रारंभ में मध्यावस्था पट्टिका पराय प्रत्यक गुण सूत्र एक साथ अलग होने लगते हैं। और दो संतती अर्थ गुण सूत्र दो विप्रेत धुरूवों की ओर जाने लगते हैं। इस अवस्था की मुख्य विशेश्टाएं हैं। गुण सूत्र बिंदू विखंडित होते हैं और अर्थ गुण सूत्र अलग होने लगते हैं। अर्थ गुण सूत्र विप्रीत धुरूवों की ओर जाने लगते हैं। एम प्रावस्था और इसकी अवस्थाएं। अगली अवस्था अंतियावस्था है। ये निम्निलिकित मुख्य खटनाओं को दर्शाती है। गुण सूत्र विप्रीत तर्कु धुरूवों पर एकत्रित हो जाते हैं और उनकी प्रथक तत्व के रूप में पैचान समाप्थ हो जाती है। गुण सूत्र समुह के चारों ओर केंद्र कावरण का निर्मान हो जाता है। केंद्र का गौल जिकाय और अंतर द्रवे जालिका का पुनर निर्मान हो जाता है। क्या आप चानते हैं कि सूत्री विभाजन दुई गुणित गुण सूत्रों के संतती केंद्रकु यानि केंद्रक विभाजन में सम्प्रिथिकन से ही समाप्थ नहीं होती। बरकि कोशिका विभाजन संपन होने के अंत में कोशिका स्वयम एक अलग प्रक्रिया द्वारा दो संतती कोशिकाओं में विभाजित हो जाती है, जो कोशिका द्रव्य विभाजन कहलाती है. सूत्री विभाजन का महत्व अब तक हमने सूत्री विभाजन की विभिन अवस्थाओं के बारे में जाना, अब आईए देखें कि सूत्री विभाजन का क्या महत्व है सूत्री विभाजन का महत्व सूत्री विभाजन में साधनर्तिया, समान आनुवनशिक अव्यवाली, दुई गुनित संतती कोशिकाएं बन दी है बहु कोशिके जीवों की विभाजन के कारण होती है कोशिका व्रिधी के परिणाम सरूप, केंद्रक वा कोशिका द्रव के बीच का अनुपात अव्यवस्थित हो जाता है इसलिए ये आवशक हो जाता है कि कोशिका विभाजित होकर केंद्रक कोशिका द्रव के अनुपात को बनाए रखे सूत्री विभाजन का बहुत महत्पून योगदान कोशिका की मर मत करना है आधी चर्म की उपरी सतह की कोशिकाएं, आहार नाल की भीत्री सतह की कोशिकाएं और रुधिर कोशिकाएं निरंतर प्रतिस्थापित होती रहती है विभज्य योति की उतकों, शीर्शस्थ एवं पार्श्विये कैम्बियम में सूत्री विभाजन के कारण पौधों में जीवन भर प्रिद्धी होती रहती है अर्थ सूत्री विभाजन और इसकी अवस्थाएं अब आए अगले विशय अर्थात अर्थ सूत्री विभाजन पर आते हैं जैसा कि हम सभी जानते हैं कि लेंगिक जननद्वारा संतती के निर्मान में दो युगमकों का सनलयन शामिल है जिनमें आगुनित गुन सूत्रों का एक समू होता है युगमक विशय दुई गुनित कोशिकाओं से दिर्मित होते हैं ये विशय प्रकार का कोशिका विभाजन जिसके द्वारा बनने वाली आगुनित संतती कोशिकाओं में गुन सूत्रों की संख्या आधी हो जाती है इस प्रकार का विभाजन अर्द सूत्री विभाजन कहलाता है। अर्द सूत्री विभाजन की मुख्य विशेष्टाएं निम्नवत हैं। अर्द सूत्री विभाजन में केंद्रक और कोशिका विभाजन के दो अनुक्रमिक चक्र शामिल होते हैं, जिसे अर्द सूत्री एक और अर्द सूत्री दो कहते हैं। लेकिन DNA प्रतीकृती करण का केवल एक चक्र पूम होता है। एस कवस्था में पैतरिक गुण सूत्रों के प्रतीकृती के साथ समान संतती अर्द गुण सूत्र बनने के बाद अर्द सूत्री एक अवस्था प्रहरंब होती है। अर्द सूत्री विभाजन में समजात गुन सूत्रों का युगलन एवं पुनर यूजन होता है। अर्द सूत्री दो के अंध में चार अगुनित कोशिकाएं बन दी हैं। अर्द सूत्री विभाजन को निम्न अवस्थाओं में वर्गी क्रित किया गया है। पूर्वावस्था एक, मध्यावस्था एक, पश्चावस्था एक और अंत्यावस्था एक अर्द सूत्री एक के तहट आती हैं। जबकि पूर्वावस्था दो, मध्यावस्था दो, पश्चावस्था दो और अंत्यावस्था दो अर्धसूत्री दो के तहट आती हैं, अब आये प्रत्येक प्रावस्था का विस्तार से अध्यन करें। अर्धसूत्री विभाजन और इसकी अवस्थाएं अर्धसूत्री एक की प्रतम अवस्था पूर्वावस्था एक है। ये सूत्री विभाजन की पूर्वावस्था की तुल्ना में बहुत लंबी और अधिक जटिल है। गुण सूत्रों के वैवाहार के आधार पर इसे आगे निम्न पांच प्रवस्थाओं में उप विभाजित किया गया है। अर्थाद तनुपट्टे, युग्मपट्टे, स्थूलपट्टे, दुईपट्टे और पारकती क्रम। तनुपट्टे, प्रकाश सूष्मदर्शी से देखने पर तनुपट्टे अवस्था के दौरान गुण सूत्र धीरे धीरे स्पश्ट दिखाई देने लगते हैं। गुण सूत्र का संहानन तनुपट्टे अवस्था के दौरान जारी रहता है। इसके बाद पूर्वा अवस्था एक का दूतिय चरण प्रारंब होता है, जिसे युग्म पट्ट कहते हैं। इस अवस्था के दौरान गुण सूत्रों का युग्मन प्रारंब हो जाता है और इस प्रकार की संबधता को सूत्र युग्मन कहते हैं। ऐसे युग्मित गुण सूत्र समजात गुन्सूत्र कहलाते हैं। इस अवस्था का इलेक्ट्रोन सूक्ष्म लेखी ये दर्शाता है कि गुन्सूत्र सूत्र युग्मन के साथ एक जटल सनचना का निर्मान होता है जिसे सनेप्टो निमल सम्मिश्र कहते हैं। सूत्र युग्मित समजात गुन्सूत्र के युग्मत्वारा निर्मित सम्मिश्र युगली अथ्वा चतुष्क कहलाता है। हालाकि वे अगली अवस्था में अधिक स्पष्ट दिखाई देते हैं। अगली अवस्था स्थूल पट पहले की दोनों चरणों से अधिक लंबी होती है। स्थूल पट अवस्था के दौरान युगली गुन्सूत्र चतुष्क के रूप में अधिक स्पष्ट दिखाई देते हैं। इस अवस्था में पुनर योजन क्रंथिकाएं दिखाई देने लगती हैं जहाँ पर समजात गुन्सूत्रों के असंतती अर्थ गुन्सूत्रों पर अनुवन्शिक पदार्थों के पुनर योजन को पढ़ावा देता है। समझात गुन सूत्रों के बीच पुनर योजन स्थूल पट्ट अवस्था के अंति तक पून हो जाता है। जिसके परिणाम सरूप विनमय स्थर पर गुन सूत्र जुड़े हुए दिखाई पड़ते हैं। स्थूल पट्ट अवस्था के बाद दुईपट अवस्था आती है। दुईपट अवस्था की शुरुवात की पहचान सिनेप्टो नीमल सम्मिश्र के विक्ठन से होती है। और युगली के समझाद गुन सूत्र विनमय बिंदु के अत्रिक्त एक दूसरे से अलग होने लगते हैं। एक्स आकार की ये सनचना का एजमेटा कहलाती है। अर्द सूत्री पुर्वावस्था एक का अंतिम चरण पारगती क्रम है। ये काईजमेटा के अंत दौरा पहचानी जाती है। इस प्रावस्था के दौरान गुन सूत्र पूर्टया संगनित हो जाते हैं। और अर्द सूत्री तरकू एकत्रित होकर समजात गुन सूत्रों को अलग करने में सहयोग प्रदान करते हैं। पारगती क्रम के अंधय तक केंद्र का अद्रिश्य हो जाती है और केंद्रक आवरण भी विक्षित हो जाता है । पार्गति क्रम मध्य अवस्था की ओर पार्गमन को निरुपित करता है. अर्ध सूत्री विभाजन और इसकी अवस्थाएं पूर्व अवस्था एक पून होने के बाद मध्य अवस्था एक आती है. इस अवस्था में युगली गुण सूत्र मद्यरेखा पटिका पर वैवस्तित हो जाते हैं। विप्री ध्रोमों के तर्कू की सूक्ष्मन नलिकाएं समझात गुण सूत्र के जोड़ों से जुड़ जाती हैं। पश्चावस्था एक अगली अवस्था है। इस अवस्था में समझात गुण सूत्र अलग हो जाते हैं। जबकि संत्ति अर्द गुण सूत्र गुण सूत्र बिंदु से जुड़े रहते हैं। पश्चावस्था एक के बाद अंत्य अवस्था एक आती है। इस अवस्था में केंद्रक कला और केंद्र का पुना इसपश्थू होने लगते हैं। कोशिका द्रवे विभाजन शुरू हो जाता है और ये कोशिका द्विक कहलाता है। यद्पी बहुत से मामलों में गुण सूत्र का कुछ चित्राव हो जाता है। वे अंत्रा अवस्था केंद्रक की पूर्टिया फैली अवस्था तक नहीं पहुंचते हैं। दो अर्द सूत्री विभाजन के बीच की अवस्था अंत्राल अवस्था कहलाती है। और ये समानिता कम समय के लिए होती है। अंत्राल अवस्था के बाद पूर्वा अवस्था दो आती है। अर्द सूत्री विभाजन और इसकी अवस्थाएं। पूर्वा वस्था दो के अंत्र तक केंद्रक झिल्ली अद्रिश्य हो जाती है। गुण सूत्र पुना संगनित हो जाते हैं। पूर्वा वस्था दो के बाद मध्या वस्था दो आती है। इस अवस्था में गुण सूत्र मध्यांश पर पंक्ति बद्ध हो जाते हैं और तरकों की विपरीत ध्रुवों की सुक्ष्म नलिकाएं संतती अर्ध गुण सूत्र के काइनटो कोर से चिपक जाती हैं। सूत्री विभाजन के समान मध्या वस्था दो के बाद पश्चा वस्था दो आती है। पश्चा वस्था दो प्रतेक गुण सूत्र के गुण सूत्र बिंदु के ततकाल अलग होने से शुरू होती है। और गुण सूत्र कोशिका के विपरीत ध्रुवों की ओर चली जाती अर्द सूत्री विभाजन की अंतिम अवस्था अंतियावस्था दो है। इस अवस्था में गुण सूत्रों के दो समू एक बार पुना एक केंद्र कावरण में बंध हो जाते हैं। कोशिका द्रवे विभाजन के बाद चार आगुणित संतती कोशिकावं का चतुस्थे बन जाता। अर्द सूत्री विभाजन का महत्व अब तक हमने अर्द सूत्री विभाजन एक और अर्द सूत्री विभाजन दो के विभने चरणों के बारे में सीखा अब आईए जाने कि अर्द सूत्री विभाजन का क्या महत्व है अर्द सूत्री विभाजन वो क्रिया है जिसके द्वारा लेंकिक जनन करने वाले जीवों की प्रत्येक जाती में विशिष्ट गुण सूत्र की संख्या संदक्षित रहती है यद्यपी विरूधा भासी प्रक्रिया के परिणाम सरूप गुन सूत्रो संख्या आधी हो जाती है इसके द्वारा जीवधारियों की चन्संख्या में एक पीडी से दूसरी पीडी तक आनुवन्शिक विभिनताएं बढ़ती जाती हैं विकास प्रक्रिया के लिए विभिनताएं बहुत महत्पूं हैं। सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संख्षेप में दोहराएं। घटनाओं का अनुक्रम जुसके द्वारा एक कोशिका अपने जीनोम का दुईकुणन कोशिका के अन्ने संखटकों का संशिलेशन करती है और अंत में दो संतती कोशिकाओं में विभाजन करती है कोशिका चकर कहलाता है। कोशिका चक्र के दो मोल प्रावस्थाओं में विभाजित किया जाता है अंत्रावस्था और M प्रावस्था या सूत्री विभाजन M प्रावस्था उस प्रावस्था को व्यक्ति करती है जब वास्तविक कोशिगा विभाजन या सूत्री विभाजन होता है और अंत्रावस्था दो क्रमिक M प्रावस्थाओं के बीच की अवस्था को व्यक्ति करती है अंत्रावस्था को आगे तीन प्रवस्थाओं में विभाजित किया गया है G1 प्रवस्था, S प्रवस्था, G2 प्रवस्था M प्रवस्था या सूत्री विभाजन को निम्न चार चर्णों में विभाजित किया गया है पूर्वावस्था, मध्यावस्था, पश्चावस्था और अंत्यावस्था सूत्री विभाजन में साधन अर्तिया समान आनुवन्शिक अव्यवाली दुई गुनित संत्यती कोशिकाएं बन्दी हैं अर्ध सूत्री विभाजन में केंद्रक और कोशिका विभाजन के दो अनुक्रमिक चक्र शामिल होते हैं, जिसे अर्ध सूत्री एक और अर्ध सूत्री दो कहते हैं, लेकिन DNA प्रती कृती करण का केवल एक चक्र पूर्ण होता है. अर्ध सूत्री एक में पूर्वावस्था एक, मध्यावस्था एक, पश्चावस्था एक और अन्त्यावस्था एक शामिल है, जबकि अर्ध सूत्री दो में पूर्वावस्था दो, मध्यावस्था दो, पश्चावस्था दो और अन्त्यावस्था दो शामिल है. गुण सूत्रों के व्यवहार के आधार पर पूर्वावस्था एक को पांच प्रवस्थाओं में उप विभाजित किया गया है अर्थाद तनुपट्टे, युक्मपट्टे, स्थूलपट्टे, दूईपट्टे और पार्गदिक्रम स्थूलपट्टे प्रवस्था के दौरान विनिमय होता है अर्ध सूत्री विभाजन से जीवधारियों की जनसंख्या में एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी तक अनुवन्शिक विभिनताएं बढ़ती जाती हैं